बॉलेवर स्टार अजय देवगन एक बफ फिर बड़े परदे पर अपना जलवा बिखेरने के लिए तयार है साल 2015 में रिलीज हुई हिंदी रीमेक द्रिश्यम की तर्च पर अब इसके रीमेक में भी अजय देवगन एक अलग अंदाज में नजर आएंगे कुमार मंगत और अभिशेक पाठक की प्रोड़क्शन कमपनी पैनोरामा स्टूडियोज इंटरनाशनल ने द्रिश्यम टू के हिंदी रीमेक के आधिकारिक राइप्स खरीद लिये हैं इसी साल फरवरी महीने में अमेजन प्राइम पर रिलीज हुई मल्यालम फिल्म द्रिश्यम टू को दर्श को ने काफी पसंद किया है जिसके बाद ये खबरे आने लगी कि मोहनलाल स्टार फिल्म द्रिश्यम की तरह ही द्रिश्यम टू का भी हिंदी रेमिक बनेगा जिसमें एक बाफिर अजय देव गनली डूर द्रिश्यम टू का ऐलान करते वे निर्माता कुमार मंगत ने कहा द्रिश्यम टू के भारी सफलता के साथ इसकी कहानी को उसी जुनून और समर्पन के साथ कहा जाना जरूरी है और एक निर्माता के तोर पर मैं इसके लिए पूरी तरह से समर्पित हूँ मल्यालम फिल्म द्रिश्यम और द्रिश्यम टू के लेखक और निर्देशक ने इस मौके पर कहा द्रिश्यम टू की कहानी दर्शको को काफी पसंद आई थी मुझे इस बात की खुशी है कि पैनरोमा स्टूडियोज इस फिल्म को हिंदी रिमेक के जरिये इसे और अधिक दर्शकों तक पहुँचाने में कामयाब साबित होगा द्रिश्यम के पहली हिंदी रिमेक को भी पैनरोमा स्टूडियोज इंटरनाशनल ने ही प्रोड्यूस किया था आपको बता दे साल 2015 में आई हिंदी रिमेक द्रिश्यम में अभी नेता अजय देवगन के साथ फिल्म में श्रिया शरन तबू और इशिता दत्ता मुखे भुमिकाओं में थे फिल्हाल द्रिश्यम टू में अजय देवगन के अलावा किसी और को कास किये जाने की खबर नहीं है